आज की वीडियो में समझेंगे RCT के वारे में, Root Canal Treatment के वारे में, जिसको नसो का इलाज कह दिया जाता है, तो अगर आपके दात में भी दर्द रहता है जादा, खराब हो गए हैं, या किसी कारण से आधे दात तूट गए हैं, या फिर आपके डॉक्टर ने आपको RCT करने क की सलादी है, और आप समझना चाहते हैं कि ये कैसे होती है, तो इस वीडियो को लाश तक जरूर देखें, अच्छे से आपको क्लियर हो जाएगा, RCT जो है नेचरल टीत को बचाने के लिए सबसे ज़्यादा किये जाने वाला treatment है, तो इसको आज हम देखेंगे, ये कैसे कि दिया जाता है, तो हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ डॉक्टर हरी शंकर सोनी, और आप देख रहे हैं, इजी डेंटिस्टे, तो चलिए अब इसको समझते हैं, एक ये फोटो आप देख रहे हैं, अंदर से हमारा दात ऐसा दिखता है, जो उपर वाला पाट है, जो हमारे मुह म देख रहे हैं, इसको हम बोलते हैं, इनेमल, जो सफेद कलर की होती है, ये हड्डियों से भी जादा मजबूत होती है, अगर ये थोड़ा बहुत खराब होता है, तो हमें दर्द नहीं होता है, इसके बाद दूसरी लेयर जो आप देख रहे हैं, हलके पीले कलर की होती है, ये उपर वाले portion चे लेके नीचे तक, जड़ो तक होता है, जब ये infected हो जाता है, तब हमें दर्द सुरू होता है, और इस condition में RCT की ज़रूरत बढ़ती है, RCT में किया क्या जाता है, आपकी नसो को अच्छे से साफ किया जाता है, infection को निकाला जाता है, और जब दर्द आपका खत्म हो जाता है पूरी तरीके से, तब पहले नसो को फिल किया जाता है, एक बायो कमपेटिबल माटेरियल होता है, जो आपके लिए विल्कुल नुक्सान जाता है, जिससे आए सुन हो जाता है, दर्द नहीं होता इसके बाद, और फिर जो उपर की लेर है, enamel डेंटी नहीं होता है, जैसा हमने बताया सबसे हाड़ पार्ट यह होता है, फिर डिल करके हम पल्प में पहुचते हैं, नसो तक पहुचते हैं और छोटे छोटे चोट किया जाता है जैसा आप वीडियो में देख रहे हैं इसके बाद दवाईयों से इनको अच्छे से क्लीन किया जाता है और इनको पैक कर दिया जाता है और जब दर्थ खत्म हो जाता है तो फिर पहले नसों को फिल किया जाता है जैसा वीडियो में आप देख रहे हैं अच्छे से उनको पैक किया जाता है उसके वाद जो उपर की केविटी है उसको अलग मटेरियल से फिल किया जाता है जनरली तीन से चार वार इसके लिए को डॉक्टर के पास जाना होता है RCT complete होने के बाद इसके उपर एक कैप लगाने की सला दी जाती है टूत के उपर एक कैप लगा दिया जाता है जिससे की इसकी मजबूती बनी रहती है और आप इसको पहली की तरह यूज़ कर सकते हैं तो यह RCT की procedure है, hopefully आपको समझ में आया होगा अगर आपको जरूरत है और आपके डॉक्टर ने आपका RCT suggest की है तो इससे जरूर कराएं तो इस वीडियो में इतना ही hopefully आपको वीडियो पसंद आया होगा अगर यह वीडियो आपके लिए helpful रहा हो तो इस वीडियो को लाइक कर दे share कर दे अपने friends के साथ और comment section में आकर बताएं कि इन topic पर आप और अधिक वीडियो देखना चाहते हैं तो जाने से पहले subscribe जरूर करें मिलते हैं next वीडियो में Thank you friends